राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको अंगारक चतुर्थी व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। जब चतुर्थी मंगलवार को पड़े तो उसे अंगारक चतुर्थी कहते हैं। आइए अब हम अंगारक चतुर्थी व्रत कथा सुनते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार पृथ्वी देवी ने भारद्वाज मुनि के पुत्र अरुण का लालन पालन किया। जब वह 7 बरस का हो गया तो पृथ्वी देवी ने अरुण को पुनः उनके पिता भारद्वाज को सौंप दिया। पुत्र को देखकर पिता भारद्वाज का वात्सल्य प्रेम उमड़ पड़ा। उन्होंने अपने पुत्र अरुण का उपनयन संस्कार किया और वेदों की शिक्षा प्रदान करी और गणेश भगवान का मंत्र दिया और कहा कि पुत्र, तुम हमेशा गणेश भगवान की स्तुति किया करो। अपने पिता की आज्ञा लेकर अरुण गंगा तट पर जाकर गणपति का ध्यान करने लगा, गणेश मंत्रों का जाप करने लगा। उसने 1000 बरस तक कठोर तपस्या करी। उसने अन्न जल त्याग दिया। तब चतुर्थी के दिन विघ्न विनाशक गणपति जी ने उन्हें दर्शन देकर कहा कि हे वत्स, मैं तेरी कठोर तपस्या से प्रसन्न हुआ, तू कोई वर मांग ले, मैं तुम्हें अभिष्ट वर देने आया हूँ। तब उस बालक ने कहा कि हे देव, आज मैं आपके दर्शन पाकर धन्य हो गया। इस तप से मेरा जीवन सफल हो गया, मेरे माता पिता धन्य हो गए। हे देव, मैं स्वर्ग में देवताओं के साथ स्वर्गलोक में स्थान चाहता हूँ और देवताओं के साथ अमृत पान करना चाहता हूँ। मैं तीनों लोकों में मंगल नाम से प्रसिद्ध होना चाहता हूँ। हे देव, जो भी अंगारक चतुर्थी को आपका व्रत करे, आप उनके सभी कष्टों व दुखों को दूर कर दो और उनकी सभी मनोकामनाओं को पूरी कर दो। बस मैं यही चाहता हूँ। तब गणपति भगवान ने ऋषि पुत्र अरुण को वरदान दिया कि हे ऋषि पुत्र, तुम आज से मंगल नाम से प्रसिद्ध हो जाओगे। तुम्हारा एक नाम अंगारक होगा। जब भी चतुर्थी मंगलवार के दिन पड़ेगी तो वह चतुर्थी अंगारक चतुर्थी के नाम से जानी जाएगी। जो भी स्त्री पुरुष इस व्रत को करेगा उन्हें पूरे साल की चतुर्थी व्रत करने का फल प्राप्त होगा। मैं उनके सभी कष्टों को हर लूँगा। हे ऋषि पुत्र, तुम अवंती नगर के प्रतापी राजा बनोगे और 1000 वर्ष तक सुख भोगोगे। ऐसा कहकर गणपति भगवान अंतर्ध्यान हो गए। उसके बाद मंगल ने एक मंदिर बनवाया जिसमें 10 भुजाओं वाले गणपति भगवान की स्थापना करवाई और उन्होंने उनका नाम मंगल मूर्ति रखा।
और वह मंगलवारी चतुर्थी का व्रत करके इस संसार के सभी सुखों को भोग कर सशरीर स्वर्ग में चला गया। उन्होंने स्वर्ग में देवताओं के साथ सुधा का पान किया। उसके बाद यह परम पावनी चतुर्थी अंगारक चतुर्थी के नाम से जानी जाने लगी। जब भी चतुर्थी मंगलवार को पड़ती है तो वह अंगारक चतुर्थी कहलाती है। इस चतुर्थी का व्रत करने से पुत्र, पौत्र, धन, दौलत व अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। परम कारुणिक गणेश जी को अंतर हृदय की विशुद्ध प्रीति अभिष्ट है। श्रद्धा और भक्ति पूर्वक रीताप निवारक, दया निधान, मोदक प्रिय, सर्वेश्वर, गजमुख, कपित्थ, जम्बू और वन्य फलों से ही नहीं बल्कि दुर्वा के दो दल चढ़ाने मात्र से ही गणपति भगवान प्रसन्न हो जाते हैं और व्रती मनुष्य की सभी मनोकामनाओं को वे पूरी कर देते हैं। इस व्रत को करने से कुंवारी लड़कियां अच्छा घरवर पाए, परणी पुत्र गोद में खिलाए और बुजुर्ग बैकुंठ का वासा पाते हैं। प्राचीन काल में रंतीदेव नाम का एक राजा था। वह बड़ा ही प्रतापी, दानी और प्रजा की रक्षा करने वाला था। वह हमेशा अपनी प्रजा का पालन अपने पुत्र के समान ही करता था। उस राजा के जितने भी शत्रु थे उस राजा से उसकी पराक्रमी और वीरता से डरते थे, क्योंकि उस राजा की मित्रता यम, कुबेर, इंद्र आदि देवताओं से थी। उस राजा के राज्य में धर्मकेतु नाम का एक ब्राह्मण था जिसके दो स्त्रियां थीं। एक का नाम सुशीला था और दूसरी का नाम चंचला था। सुशीला बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह हर प्रकार के व्रत, उपवास और दान पुण्य किया करती थी, जबकि चंचला नास्तिक प्रवृत्ति की थी। वह कोई व्रत, उपवास और दान पुण्य नहीं करती थी। समय बीतने लगा। तब एक दिन दोनों को ही गर्भ ठहर गया। तब सुशीला को एक कन्या का जन्म हुआ और चंचला को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। यह देखकर चंचला सुशीला को बार बार चिढ़ाने लगी कि अरे तू तो हर व्रत उपवास किया करती थी, दान पुण्य किया करती थी, व्रत उपवास और दान पुण्य करके तूने अपने शरीर को जीर्ण शीर्ण कर लिया है, लेकिन मैंने कोई व्रत उपवास और दान पुण्य नहीं किया, फिर भी मुझे पुत्र की प्राप्ति हुई और तुझे एक कमजोर सी लड़की पैदा हुई है। अब चंचला रोज सुशीला को ताने देने लगी। अपनी सौतन की व्यंग भरी बातों को सुनकर सुशीला का हृदय दुखने लगा। वह गणेश जी की उपासना करने लगी। वह हर बुधवार का और हर गणेश चौथ का व्रत करने लगी और गणेश जी से प्रार्थना करने लगी। तब गणेश भगवान उसके व्रत से बहुत खुश हुए और एक रात्रि को उन्होंने सुशीला को दर्शन देकर कहा कि हे पुत्री, तेरी पूजा से और व्रत से मैं बहुत संतुष्ट हुआ। मैं तुझे वरदान देता हूँ कि तेरी कन्या जब भी हंसेगी तो उसके मुख से मोती झड़ेंगे और तुझे एक विद्वान पुत्र भी पैदा होगा। हे कल्याणी, तू सदा खुश रहेगी। दूसरे दिन जब सुशीला सोकर उठी तो उसने देखा कि उसकी कन्या जब हंसी तो उसके मुंह से मोती झड़ने लगे।
और साल भर बाद सुशीला को एक पुत्र रत्न भी पैदा हुआ। कुछ समय बाद धर्मकेतु ब्राह्मण की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद चंचला घर का सारा धन लेकर दूसरे घर में जाकर रहने लगी, परंतु सुशीला अपने पति के घर में ही अपनी पुत्री और पुत्र के साथ रहने लगी। सुशीला की कन्या जब भी हंसती तो उसके मुंह से मोती झड़ते थे, जिससे कुछ ही समय में सुशीला बहुत अमीर बन गई, लेकिन चंचला बहुत गरीब हो गई। जब चंचला को इस बात का पता लगा कि सुशीला की बेटी जब हंसती है तो उसके मुंह से मोती झड़ते हैं, तो उसे बहुत चिढ़ मचने लगी। एक दिन उसने योजना बनाई और सुशीला की बेटी को मारने के इरादे से कुएं में ढकेल दिया, लेकिन गणेश भगवान ने सुशीला की बेटी को बचा लिया। सुशीला की बेटी जब सकुशल घर आ गई तो चंचला को यह देखकर और भी घृणा हो गई। वह मनी मन सोचने लगी कि इसकी रक्षा तो कोई भगवान या कोई देवता ही करता है। उधर सुशीला ने अपनी पुत्री को जीवित देखा तो वह उसे अपनी छाती से लगा ली और उसका मुख चूमने लगी और गणेश जी से कहने लगी कि हे गणेश जी भगवान, आपने मेरी बेटी को पुनर्जीवन दिया है। तब गरीबी से चंचला बहुत दुखी और परेशान हो गई तो वह वापस सुशीला के पास आई और उसके चरण पकड़ लिए और अपनी गलती की क्षमा मांगने लगी और बोली कि बहन, मैं बहुत पापिन हूँ, मैंने बहुत अपराध किए हैं, मैंने कभी भी तेरे ऊपर दया नहीं करी, तुझे हमेशा मैं चिढ़ाने में लगी रही, परंतु हे बहन, तुमने तो कुल का उद्धार कर दिया, तेरे बच्चों की तो देवता रक्षा करते हैं। तब चंचला ने सुशीला से कहा कि दीदी, आप कौन से देवता का पूजन और व्रत करती हो, मुझे भी बताओ, मैं भी करूंगी। चंचला की बातों को सुनकर सुशीला का मन पिघल गया और उसने गणेश जी के व्रत वाली पूरी बात बता दी। अब चंचला भी हर महीने की गणेश चौथ का व्रत करने लगी, जिससे उसके ऊपर भी गणेश जी की कृपा बरसने लगी। दोनों के अंदर शत्रुता जो थी वह खत्म हो गई और दोनों ही बहनों की तरह रहने लगी। हे गणेश जी भगवान, जैसा सुख आपने सुशीला को दिया वैसे सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को।
गणेश जी की कहानी। एक बार एक गांव में एक सेठ सेठानी रहते थे। दोनों सेठ सेठानी बड़े ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। वे सभी की मदद किया करते थे। उन्होंने गांव में कुआं, तालाब, बावड़ी, धर्मशाला, पाठशाला, बच्चों के खेलने के लिए पार्क, अनाथ आश्रम, अस्पताल आदि खुलवाए। दोनों सेठ सेठानी गणेश भगवान के अनन्य भक्त थे। वे हर बुधवार का व्रत करते थे, गणेश जी की पूजा और आरती करते थे और हर बुधवार को दो पंडितों को घर बुलाकर भोजन खिलाते और उन्हें अन्न, वस्त्र, रुपया का दान देते और उनसे पांव छूकर आशीर्वाद लेते थे।
उसके बाद ही वे दोनों पति पत्नी व्रत खोलते थे। सेठ सेठानी का बहुत बड़ा परिवार था। माता पिता, भाई बहन, भुआ भतीजी सभी थे, लेकिन उन्हें खुद को कोई औलाद सुख नहीं मिला। सेठ सेठानी का पूरा परिवार उन्हें बहुत स्नेह करते थे और खूब इज्जत देते थे। सेठ जी की गांव में बहुत इज्जत थी। घर में सभी उन्हें बहुत चाहते थे। लेकिन कभी-कभी दोनों सेठ सेठानी को घर परिवार और घर के बाहर से लोगों की कानाफूसी सुनाई देती थी कि सेठानी बांझ है, सेठ जी बेऔलाद हैं। यह सुनकर सेठ सेठानी बहुत दुखी हो जाते थे। अगर कभी किसी दिन सेठानी सुबह जल्दी उठकर कमरे से बाहर आ जाती तो घर के ही सदस्य उनका मुंह देखना पसंद नहीं करते थे। उस समय तो सेठानी और भी दुखी हो जाती थी। सेठानी एक दिन सेठ जी से बोली कि हे स्वामी, हमें कोई बच्चा गोद ले लेना चाहिए। सेठ जी सुनकर चुप रह गए। तब एक दिन की बात है, बुधवार का दिन था। सेठ सेठानी जी गांव के गणेश मंदिर में दर्शन करके लौट रहे थे तो उन्हें मंदिर की सीढ़ियों पर एक 4-5 साल का छोटा सा बच्चा बैठा हुआ दिखाई दिया। वह रो रहा था। बच्चे को रोता हुआ देखकर सेठ सेठानी वहीं रुक गए। उन्होंने आसपास सब जगह देखा कि शायद बच्चे के माता-पिता यहीं आसपास में हों, लेकिन उन्हें वहां कोई दिखाई नहीं दिया कि तभी पुजारी जी भी वहीं आ गए। सेठ सेठानी ने पुजारी जी से कहा कि पुजारी जी, यह बच्चा किसका है? पुजारी जी ने बच्चे से भी जानना चाहा, लेकिन बच्चा कुछ नहीं बोला। शाम होने वाली थी। तब पुजारी जी ने सेठ सेठानी से कहा कि आप अपने साथ इस बच्चे को घर ले जाइए, जिसका भी होगा मैं उसे आपके घर भेज दूंगा। सेठ सेठानी की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। सेठ सेठानी खुशी खुशी उस बच्चे को लेकर घर आ गए। सेठ सेठानी गणेश भगवान के परम भक्त थे, तो उन्होंने उस बच्चे का नाम गणेशा रखा। कई दिन निकल गए, बच्चे को लेने कोई नहीं आया। तब सेठ जी ने बाकायदा उस बच्चे को गोद ले लिया। गांव के सरपंच ने मिलकर सारी लिखा पढ़ी कर दी। बच्चा सेठ जी को गोद दे दिया गया। इस तरह कई बरस बीत गए। तब एक दिन एक ठग पति पत्नी उसी गणेश जी के मंदिर की सीढ़ियों पर उदास बैठे हुए थे। वो योजना बना रहे थे कि गांव में किसको ठगें, कि तभी वही पुजारी वहां आया। अनजान स्त्री पुरुष को देखकर पुजारी ने पूछा कि क्या हुआ, क्यों उदास बैठे हो, क्या तुम्हारा बच्चा खो गया है? तुरंत ठग पति पत्नी को और कुछ नहीं सूझा तो वे बोले, हाँ, हमारा बच्चा खो गया है। पुजारी ने पूछा कि कितने साल का होगा?
तब अनजाने में ही उनके मुंह से निकल गया कि हमारा बच्चा 4-5 साल का था। उन्होंने तो तुक्का मारा था और वह तुक्का काम कर गया। पुजारी ने कहा कि आप उदास मत होइए, आपका बच्चा इसी गांव में है और एक सेठ सेठानी के यहाँ पल रहा है। पुजारी उस ठग पति पत्नी को लेकर सेठ जी के घर आए। जब सेठ जी को पता चला कि गणेशा के असली माता पिता आ गए हैं तो उन्हें बहुत दुख हुआ। सेठानी तो बहुत रोई। सेठ जी ने सेठानी को बहुत समझाया कि कोई बात नहीं सेठानी, इसके माता पिता आ गए हैं तो अब तो हमें बच्चा इनको सौंपना ही पड़ेगा। तब सेठ जी ने ठग पति पत्नी से कहा कि आप आज रात्रि को हमारी हवेली में ही रहिए, सुबह गणेशा को ले जाना। ठग पति पत्नी को और क्या चाहिए था, वो कोई बच्चा लेने थोड़े ही आए थे, वो तो सेठ जी की दौलत को लूटना चाहते थे। सेठ जी ने अपने नौकर से कहकर दोनों ठग पति पत्नी को अतिथि वाले कक्ष में ठहराया और उन्हें अच्छा अच्छा भोजन खिलाया। उधर सेठ सेठानी का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। उन दोनों को तो नींद ही नहीं आ रही थी। दूसरी तरफ ठग पति पत्नी चोरी की योजना बना रहे थे। वे हर कमरे की तलाशी ले रहे थे कि तिजोरी वाला कक्ष कहाँ है। तभी उन्हें एक कक्ष में तिजोरी खुली मिल गई। जब रात्रि में सब सो गए तो अर्धरात्रि में दोनों पति पत्नी उठे। दोनों पति पत्नी कीमती जेवरात और रुपए पैसों को गांठ बांधने लगे कि तभी नौकर को आवाज आई। नौकर को पता चल गया कि यह आवाज तिजोरी वाले कक्ष में से आ रही है। नौकर चुपचाप तिजोरी वाले कक्ष में गया। उसने बाहर से देखा तो दोनों ठग पति पत्नी तिजोरी में से सोना चांदी और रुपए पैसे की गांठ बांध रहे थे। नौकर बड़ा ही समझदार था। उसने कक्ष को बाहर से ताला लगा दिया और जोर जोर से चिल्लाने लगा कि कोई चोर आया है, घर में सामान चोरी कर रहा है। नौकर की आवाज सुनकर घर के सभी सदस्य जागे। सभी तिजोरी वाले कक्ष की ओर पहुंच गए। तभी सेठ सेठानी भी वहीं आ गए। सेठ सेठानी ने तिजोरी वाले कक्ष को खोला तो दोनों ठग पति पत्नी को चोरी करते पकड़ लिया। सुबह होने पर पूरे गांव को एकत्र किया गया। तब सेठ सेठानी ने कहा कि ये दोनों चोर हैं, हम गणेशा इन्हें नहीं दे सकते। उधर दोनों ठग पति पत्नी जिद पर अड़ गए कि बच्चा हमारा है, हम ही लेकर जाएंगे। तब गांव के बड़े बुजुर्गों ने एक योजना बनाई कि सूरज भगवान के सामने सेठानी को और ठग पत्नी को खड़ा कर दो। दोनों के सामने गणेशा को खड़ा कर दो। जिसके भी आंचल से दूध की धार गणेशा के मुंह पर गिरेगी, बच्चा उसी का समझा जाएगा। तब ऐसा ही किया गया। सेठानी और ठग पत्नी को सूरज भगवान के सामने खड़ा किया गया और उनके सामने गणेशा को खड़ा किया गया। सेठानी और सेठ जी हाथ जोड़कर मन ही मन गणेश भगवान को याद करने लगे। तब गणेश भगवान ने सोचा कि आज अगर सेठ सेठानी का सत नहीं रखा तो बच्चा गलत हाथों में चला जाएगा, इनके सत की रक्षा तो करनी ही होगी। तब गणेश भगवान की कृपा से सेठानी के आंचल से दूध की धार गणेशा के मुख पर जाकर के गिरी। वहां मौजूद सभी ने देखा। तब सत्य की जीत हुई। गांव वालों ने ठग पति पत्नी को पुलिस के हवाले कर दिया। सेठ सेठानी बच्चा पाकर बहुत खुश हुए। हे गणेश जी भगवान, जैसे आपने सेठ सेठानी को बुधवार के व्रत का फल दिया, वैसे हमें भी देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को।
घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको अंगारक चतुर्थी की व्रत कथा सुनाई। आशा करती हूँ ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।